Hello guys, good morning to all. My name is Shivam Tyagi. Welcome to Study Funda. So here's the complete newspaper analysis for 31st July 2020. Let's start the session. Our first news is regarding हाँ ये तीन लोग आसाम राइफल्स के मर गए इन मणिपुर एम्बुश। तो for exam point of view we have to know Assam Rifle as it is a part of a CAPF। ये CAPF का पार्ट आपको पता होगा। तो CAPF का ऐसे पार्ट है क्योंकि आ, ये दोनों का पार्ट है एक्चुअली। एक तो क्योंकि एमएचए में भी आती है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स में भी आती है और मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में भी आती है। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट तो ये हो गया कि दोनों में आती है। और CAPF को कौन रेगुलेट करता है? एमएचए रेगुलेट करता है, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस रेगुलेट नहीं करता है। तो पहली बात ये एक ओनली ऐसी आसाम राइफल्स ऐसी है जो दोनों में आती है, एमएचए में भी आती है, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में भी आती है। तो पहली चीज़ तो ये, आसाम राइफल जो है वो ओल्डेस्ट पैरामिलिट्री फोर्स है, ओल्डेस्ट, सबसे पुरानी। अगर कोई पूछे कौन से पैरामिलिट्री फोर्स है तो आसाम राइफल है। कब बनी थी? 1835 में बनी थी। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है as a CAPF exam point of view. तो इसको ब्रिटिश के टाइम पे क्या कहते थे? कैचर लेवी, कैचर लेवी, ये आप याद रख सकते हैं। इतना नहीं पूछा जाएगा, बस ये पूछा जाएगा कि कौन सी ओल्डेस्ट पैरामिलिट्री फोर्स है, तो वो आसाम राइफल्स है। कब बनी थी? 1835 में बनी थी। बस इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर शिलोंग में, हेडक्वार्टर इन शिलोंग। बस आपको एक और ध्यान रखना है, हेडक्वार्टर इतना का इस डेट में बनी है। ये दोनों के अंदर आती है। अगर वो पूछता है कि एमएचए के अंदर आती है तो हाँ, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर आती है तो हाँ, और दोनों के अंदर आती है तो बिल्कुल वन एंड टू दोनों आंसर होगा। बस इसमें यही जानना है आपको exact exam point of view. So the next news is, हाँ ये मैं आपको पहले बता चुका था, ये स्मोक टावर है। अब इसमें क्या हुआ था कि ये बनाने जो थे वो आईआईटी मुंबई को बनाने थे। तो अभी आईआईटी मुंबई को टाइम पीरियड दे रखा था तो उसने उतने टाइम में नहीं बनाए, तो कोर्ट ने इनकी फटकार लगाई थी आईआईटी बॉम्बे को कि आप क्यों नहीं बना रहे हो मुंबई को, तो आप तो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट कर रहे हो। आईआईटी मुंबई को बोल रहे थे, कल के न्यूज में था कि आईआईटी मुंबई को कोर्ट बोल रहा है कि आप कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट कर रहे हो। कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट किसमें? अंडर आर्टिकल 129 में कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का प्रोविजन दे रखा है। ये आप देख लीजिएगा आपके सुप्रीम कोर्ट के चैप्टर में अंडर आर्टिकल 129 में कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड्स बोलते हैं, अंडर आर्टिकल 129 को वो बोलते हैं कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड्स। इसको अगर शॉर्ट फॉर्म देखो, इसके अंदर ही लिखा हुआ है कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट। तो इसको आईआईटी मुंबई को बोला था हम आपको ऊपर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का चार्ज लगा देंगे। तो आईआईटी मुंबई ने दोबारा बोला कि नहीं हम बनाएंगे, हमें टेन मंथ्स का टाइम दे दीजिए, हम ये स्मोक टावर बनाएंगे। अब स्मोक टावर क्या है, ये कहीं भी स्टेब्लिश किए जाते हैं, एक टावर की फॉर्म में होते हैं, बहुत बड़े होते हैं, इनके अंदर बहुत सारे फिल्टर्स होते हैं। तो एयर जब इनके अंदर से पास होती है तो फिल्टर हो जाती है हवा, कोई भी इम्प्योरिटीज होगी तो फिल्टर होगी, फिर यहाँ से साफ हवा निकल जाएगी। तो स्मोक टावर ने दिल्ली में स्टैब्लिश किए जाने थे, अभी एक ही स्टैब्लिश हुआ था और भी स्टैब्लिश करने थे आईआईटी मुंबई को, जो वो नहीं करा था। तो बस हमें स्मोक टावर जानना है। स्मोक टावर पूछे तो बस जैसे नाम से समझ में आ रहा है, स्मोक, स्मोक को कम करता है, जितनी इंप्योरिटीज है उन सबको कम कर देता है विद द हेल्प of filters. इसके अंदर बहुत सारे फिल्टर्स हैं। ये सबसे पहले चाइना में यूज हुआ था, उसके बाद ये इंडिया में भी यूज हो रहा है। तो बस इसमें यही जानना था। एक ही मैंने आपको आर्टिकल बता दिया 129 जो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट से रिलेटेड है। सो, यही जानना था। मैं दोनों चीज़ बताता हूँ आपको, स्टैटिक भी बता देता हूँ और आप जो न्यूज़ है उसको भी बता देता हूँ, आपके कोई पॉइंट मिस ना हो। जो लोग समझते हैं कि सर बस CURRENT AFFAIRS पढ़ा रहे हैं, तो नहीं, CURRENT AFFAIRS तो मुश्किल से मैं फोर्टी परसेंट पढ़ाता हूँ, आप चेक करिएगा। बाकी का जितना सिक्सटी परसेंट है वो तो मैं स्टैटिक ही पढ़ा रहा हूँ। तो ये उन लोगों के लिए फ़ायदा है जो अपने स्टैटिक का रिवीजन करना चाहते हैं। यहाँ आपको करंट तो मिलता ही है, उसके साथ स्टैटिक भी मिल जाता है। So the next news is, हाँ, ये आज शहीद उधम सिंह, इन ये शहीद हुए थे, आज ही इनकी डेथ हो गई थी, फांसी दे दी गई थी, डेथ क्या हुई थी। तो ये कौन है? बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है, बहुत ही हम सबको याद नहीं रखते हैं लेकिन इनको याद करते नहीं है बहुत लोग, जबकि ये बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है। इन्होंने जो हमारा जलियांवाला मैसेकर हुआ था उसमें जो आदमी रिस्पॉन्सिबल था उसको मारा था इन्होंने। तो ये इतने बड़े आदमी हैं देखिए। तो इसमें कंफ्यूजन क्या होता है, as a exam point of view मैं आपको बताऊं कंफ्यूजन। जो जलियांवाला मैसेकर में जिसने गोलियां चलवाई थी, जो ऑन फील्ड पे था, वो तो ये थे Harry Dyer, Reginald Dyer, Reginald Dyer नाम है इनका, जो फील्ड पे थे। और जो वहां के ल्यूटिनेंट गवर्नर थे जिन्होंने परमिशन दी होगी इनको गोली चलाने के लिए, उनका नाम ये है माइकल ओ डायर। तो बहुत बार बच्चे इन डायर डायर में कंफ्यूजन हो जाते हैं, ये भी डायर हैं और ये भी डायर हैं, ये माइकल ओ डायर हैं, ये रेजिनेल्ड डायर हैं। ये उस समय के ल्यूटिनेंट गवर्नर थे माइकल ओ डायर, जो पंजाब के। इन्होंने इन्हें परमिशन दी होगी, डायर साहब को इन्होंने परमिशन दी होगी इनको कि आप गोली चलाओ, तो इन्होंने फील्ड पर गोलियां चलाई थी। तो ऊधम सिंह जी ने मारा इन्हें था, जिन्होंने ल्यूटिनेंट गवर्नर जो थे, जो उस समय जिन्होंने मेन परमिशन दी थी, माइकल ओ डायर को मारा था, इनको नहीं मारा था जो फील्ड पे थे। आप ये और चीज ध्यान रखिएगा, बहुत बार एग्जाम में कंफ्यूज हो जाते हैं बच्चे। तो दोनों डायर ही हैं, ये उस समय के ल्यूटिनेंट गवर्नर थे पंजाब के। कब हुआ था, किस डेट को हुआ था जलियांवाला मैसेकर? ऑन 13 अप्रैल 1919। ये और इंपॉर्टेंट डेट है। कहाँ हुआ था? अमृतसर में हुआ था। Please remember the date also. तो इनको मारा था माइकल ओ डायर को, जो वहाँ के ल्यूटिनेंट गवर्नर थे, इनको नहीं मारा था जो फील्ड पे थे। अब हम इनको बारे में जान लेते हैं, शहीद ऊधम सिंह कौन थे। तो ये पंजाब के रहने वाले थे, फ्रीडम फाइटर थे। किस पार्टी से रिलेटेड थे? तो गदर पार्टी। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, किस पार्टी से रिलेटेड थे? गदर पार्टी। एक तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अगर आप स्पेक्ट्रम अच्छे से पढ़ रहे हैं, हमारे नोट्स अच्छे से पढ़ रहे हैं, तो उसमें इंपॉर्टेंट लिखा हुआ भी है, तो आपको प्लीज रिमेंबर इट। किस पार्टी से रिलेटेड है? गदर पार्टी। और किस से रिलेटेड है? एच एस आर ए। ये एच एस आर ए कौन सी पार्टी है? आपको ध्यान होगा, भगत सिंह वाली पार्टी है, प्रफुल्ल चक्की भगत सिंह वाली पार्टी एच एस आर ए, तो इससे भी रिलेटेड है। और इंडियन वर्कर्स एसोसिएशन, ये तीन पार्टी से रिलेटेड थे, एक तो गदर पार्टी, एक एच एस आर ए और इंडियन वर्कर्स एसोसिएशन। तो मेन जो पार्टी थी वो इनकी गदर पार्टी थी, मेन जो पार्टी थी। तो इन्होंने 1940 में इसका, इनको मारा था, 1940 में अप्रॉक्स माइकल ओ डायर का मर्डर कर दिया था वहीं जाके। तो बहुत बड़े आदमी थे यार, respect. So the next news is, हाँ अब ये न्यूज़ तो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं थी, लेकिन इसमें सीबीआई का टर्म यूज हो गया। सीबीआई से एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। अब सीबीआई क्या है कि सीबीआई में पहला क्वेश्चन तो ये किस मिनिस्ट्री में आती है, तो पहले तो एमएचए में आती थी पहले जब ये फॉर्म हुई थी, लेकिन नहीं, अब ये किस में आती है? अब ये आती है मिनिस्ट्री ऑफ पर्सनल में। पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो ये किस मिनिस्ट्री में आती है, तो मिनिस्ट्री ऑफ पर्सनल में आती है, पहला तो ये हो गया। फिर सीबीआई एक स्टैट्यूटरी बॉडी नहीं है, ये किसी एक्ट से नहीं बनी है, ये एग्जीक्यूटिव रिजोल्यूशन से बनी है। एग्जीक्यूटिव ने एक रिजोल्यूशन पास कर दिया था, उससे बनी है। ये क्वेश्चन जो है ये स्टैट्यूटरी और एग्जीक्यूटिव रिजोल्यूशन ये 2019 के सिविल सर्विस में पूछा जा चुका है, सिविल सर्विस में। तो समझ लीजिए कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
जिनको डाउट लगता है मेरी बात पे वो प्रीवियस ईयर चेक कर सकते हैं। तो ये 2019 में पूछा गया सिविल सर्विस में कि ये सीबीआई की स्टैट्यूटरी बॉडी है, नहीं, वो एक एग्जीक्यूटिव रिजोल्यूशन से पार्ट हुई थी। इसको रिकमेंड करा था शांताराम कमेटी ने। तो इसको रिकमेंड किसने करा था, कमेटी का नाम याद रखिएगा, शांताराम कमेटी। डायरेक्ट एग्जाम में कमेटी का नाम पूछ लेते हैं किसने रिकमेंड करा था सीबीआई को। तो शांताराम कमेटी ने रिकमेंड करा था, कौन सी रिपोर्ट दी थी इन्होंने, प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट 1962, ये रिपोर्ट सबमिट करी थी शांताराम कमेटी ने। इसके बेसिस पे सीबीआई का गठन हुआ है। ये मैंने बता दिया सीबीआई स्टैट्यूटरी बॉडी नहीं है, ये किससे पावर लेता है, अंदर Delhi special police establishment act 1946, ये इससे पावर लेता है, दिल्ली पुलिस के एक एक्ट से 1946 में इससे पावर लेता है। ये मेन इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है सेंट्रल गवर्नमेंट की, ये तो हमें याद ही रखना है। इसको कंपोजिशन याद रखिएगा, इसमें एक डायरेक्टर होता है जो 2 साल के लिए अपॉइंट हुआ जाता है बाय द सीवीसी एक्ट 2003। ये एक इंपॉर्टेंट जो मैं सर्कल कर रहा हूँ बस उतना ही याद रखिए। जो डायरेक्टर है इसके सीबीआई के, ये 2 साल के लिए अपॉइंट होते हैं, किस एक्ट के थ्रू, बाय सीवीसी एक्ट 2003। इनको जो, अ, क्या कहते हैं, डायरेक्टर को अपॉइंट कैसे करता है, तो डायरेक्टर को अपॉइंट करने के लिए कमेटी है, मैंने अलग से लिख दिया था कि कमेटी में कौन-कौन होता है। एक तो पीएम होता है, एक लीडर ऑफ अपोजिशन होता है जो लोकसभा में होता है, सीजेआई या सुप्रीम कोर्ट का जज हो सकता है। तो 3 मेंबर्स बॉडी होती है जो रिकमेंड करती है डायरेक्टर के लिए। ये आपको मैंने बता दिया। सीबीआई की एकेडमी कहाँ है, गाजियाबाद में। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, एकेडमी नहीं पूछी जाएगी। एक तो डायरेक्टर का अपॉइंटमेंट के रिकमेंडिंग कमेटी कौन सी है ये पूछ सकते हैं, कितने साल का टर्म होता है ये पूछ सकते हैं, ये स्टैट्यूटरी बॉडी है एग्जीक्यूटिव बॉडी है ये पूछ सकते हैं, कौन सी बॉडी ने इसे रिकमेंड करा वो पूछ सकते हैं। तो जो जो मैं सर्कल कर रहा हूँ उतना आप खासकर ध्यान रखिएगा, और जिनको पढ़ना है और वो यहाँ पढ़ सकते हैं पॉज करके, यहाँ डिटेल लिखा हुआ है। जितना मैंने सर्कल करा वो तो बिल्कुल ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। So the next news is, हाँ ये रोज आता है, बेचारे फंस गए वहाँ पे पाकिस्तान में। पाकिस्तान वाले ने प्रॉपर लीगल सपोर्ट तक नहीं दे रहे हैं। आप देखिए प्रॉपर लीगल सपोर्ट तो दो, ये तो ह्यूमन राइट्स का इवोल्यूशन हो गया, ह्यूमन राइट्स ही वॉयलेट कर दिया। आप इनको कम से कम लीगल सपोर्ट तो दो। तो India was to protect Jadhav, India चिल्लाया जा रहा है कि कैसे इनको बचाया जाए, पाकिस्तान वाले सुनने को रेडी नहीं हो रहे हैं यार। तो हमें इसमें जानना है as exam point of view ICJ, क्योंकि आईसीजे में इनका केस चल रहा है। तो आईसीजे क्या है कि ये वन ऑफ द सिक्स में से जो 6 प्रिंसिपल ऑर्गेनाइजेशन है यूएन की, 6 है ऑर्गेनाइजेशन यूएन की, उसमें से एक है प्रिंसिपल ऑर्गेनाइजेशन। इसका काम क्या है, ये डिस्प्यूट सेटलमेंट बॉडी है, बिटवीन स्टेट डिस्प्यूट खत्म करती है स्टेट्स के बीच में, और एडवाइजरी ओपिनियन देती है इन लीगल इश्यूज। तो अभी इंडिया पाकिस्तान का ये डिस्प्यूट है तो बिटवीन स्टेट हो गया और एडवाइजरी जारी करेगी, अ, इन दोनों नेशंस के बीच में, इंडिया पाकिस्तान के नेशन में। और इसके जो डिसीजंस होते हैं वो बाइंडिंग होते हैं। ये ओनली ऐसी बॉडी है जिसके डिसीजंस बाइंडिंग होते हैं, ये और ध्यान रखिएगा, इसके डिसीजन जो होंगे वो बाइंडिंग होंगे। कल अगर आईसीजे बोल देती है कि कुलभूषण जाधव को छोड़ दीजिए तो पाकिस्तान को छोड़ना ही पड़ेगा, ये और चीज़ ध्यान रखिएगा। इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है, वो हेग नीदरलैंड में। इसमें कितने जज होते हैं, तो 15 जज होते हैं। किसमें, आईसीजे में। हेडक्वार्टर कहाँ है, हेग नीदरलैंड। ये डिस्प्यूट सेटलमेंट बॉडी है, बाइंडिंग डिसीजन होते हैं, बस इतना याद रखिए। So the next news is, Supreme Court look to save both animal and crops. तो इसमें क्या था कि सुप्रीम कोर्ट बोल रहा है कि वर्मिन एनिमल्स क्या होते हैं, पहले तो मैं आपको ये बताता हूँ। वर्मिन एनिमल्स उन्हें कहते हैं जिन्हें परमिशन से मारा जा सकता है, इनकी किलिंग की जा सकती है, वर्मिन एनिमल की किलिंग हो सकती है विद द परमिशन लगती है। तो वर्मिन एनिमल को मारने के लिए सुप्रीम कोर्ट क्या बोला कि इनको मारिए मत, वर्मिन एनिमल को आप मार देते हैं तो मारिए मत, ऐसा करिए जैसे एक्सप्लोजिव फोड़ दीजिए ताकि वो मरे ना, या रबर बुलेट्स का यूज करिए, इनको डराइए, इनको मारो मत वर्मिन एनिमल्स को, क्योंकि बहुत बार क्या हो रहा है इनडिस्क्रिमिनेटेड किलिंग हो रही है। और बुल बुल्स, ब्लू बुल्स जिन्हें हम नील गाय भी बोलते हैं, तो नील गाय बहुत बार मारी जाती है as a name of in vermin animals. तो मैं बताता हूँ आपको वर्मिन एनिमल्स का क्वेश्चन कहाँ आता है। तो क्वेश्चन जो वर्मिन एनिमल से बनता है वो पहली चीज़ तो ये वर्मिन एनिमल्स कहाँ लिख रखा है, तो ये लिखा है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में है जिक्र इसका, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972, आपको पहली चीज़ तो याद रखनी है। फिर वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में सिक्स शेड्यूल्स हैं, छह शेड्यूल हैं। जैसे आपने सिटीज पढ़ा होगा, जो मैंने conservation of international treaty of endangered species बताया, तो इसमें भी थ्री शेड्यूल्स आते हैं, अपेंडिक्स होते हैं, इसमें अपेंडिक्स होते हैं, और इसमें जो है वो छह शेड्यूल हैं। तो पार्ट जो फर्स्ट शेड्यूल और सेकंड शेड्यूल है उसमें तो कंप्लीट प्रोहिबिशन है कि आप कुछ नहीं कर सकते, सब कुछ रिस्ट्रिक्ट है, एब्सोल्यूट प्रोटेक्शन आप लिख सकते हैं, एब्सोल्यूट प्रोटेक्शन है फर्स्ट और सेकंड शेड्यूल में। यहाँ लिख देता हूँ फर्स्ट और सेकंड में तो मैंने ऊपर बता दिया एब्सोल्यूट प्रोटेक्शन। फिर थर्ड और फोर्थ में प्रोटेक्शन थोड़ी कम है, प्रोटेक्शन हम लिख सकते हैं लेस प्रोटेक्शन, लेस प्रोटेक्शन। जो फिफ्थ वाला है ये आपको खासकर ध्यान रखना है, इसमें वर्मिन एनिमल्स लिखा है, फिफ्थ शेड्यूल में वर्मिन एनिमल्स। वर्मिन एनिमल्स वो होते हैं जिनको हम मार सकते हैं, तो किसमें लिख रहा है, in schedule 5 of wild life protection act 1972 में लिखा है वर्मिन एनिमल्स के बारे में। और एक सिक्स शेड्यूल भी होता है, ये प्लांट से रिलेटेड होता है, प्लांट जिनको हम क्या कहते हैं, जिनको प्रोटेक्ट करना है या प्रोहिबिट कर सकता है। जैसे बहुत बार प्रोहिबिट कर सकते हैं, गांजे वाले पेड़ होते हैं, किसी का पेड़ होता है, उसका अगर हमें प्लांट को प्रोहिबिट करना है तो हम शेड्यूल 6 में रखेंगे। तो आपको शॉर्ट शॉर्ट ध्यान रखना है, फर्स्ट सेकंड में एब्सोल्यूट प्रोटेक्शन है, थर्ड फोर्थ में प्रोटेक्शन थोड़ी कम है, फिफ्थ में वर्मिन एनिमल्स आते हैं, सिक्स्थ में प्लांट्स आते हैं। क्या है क्वेश्चन, बस यही बनेगा, वर्मिन एनिमल किस शेड्यूल में रखा गया है या कौन से एक्ट में रखा गया है, तो आपको मैंने बता दिया ये शेड्यूल फिफ्थ में रखा गया है in wild life protection act of 1972। बस इसमें यही जानना था, तो मैंने आपको डिटेल नॉलेज बता दी थी। ये नॉलेज जो मैं बता रहा हूँ, ये जो भी मैं ये इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, ये इसमें कहीं नहीं है, आप कहीं भी ढूंढ लीजिए, आप कोई भी CRENT AFFAIRS किसी भी चीज़ का देख लीजिए, आप जाइए, मैं गारंटी दे रहा हूँ, आप कोई भी, उम, कोचिंग का आप CRENT AFFAIRS ले लीजिए, उसमें अगर ये सब इन्फॉर्मेशन हो, इतनी डिटेल इन्फॉर्मेशन, तो बताइएगा। तो यहाँ सब हम आप ही के लिए कोशिश कर रहे हैं, मैं अच्छे से अच्छी इन्फॉर्मेशन चाहता हूँ, क्योंकि मैं भी स्टूडेंट हूँ और दे रहा हूँ एग्जाम, तो ऐसी बात नहीं है कि मैं कोई बहुत बड़ा टीचर हूँ, लेकिन आई क्लियर्ड मैनी एग्जाम्स, तो मुझे पता है कि कहाँ तक क्वेश्चन पूछ सकता है यूपीएससी, इसलिए मैं वही चीज़ बताता हूँ आपको। So the next news is, BJP account for 54% of UP Lok Sabha poll expense. तो ये as a essay point of view मैंने आपको बताया, एसए में ये आप इन्फॉर्मेशन यूज कर सकते हैं कि अभी यूपी में जो लोकसभा के, यूपी में जो स्टेट असेंबली के जो इलेक्शन हुए थे उसमें जो टोटल खर्चा हुआ उसका 54% तो केवल 54% मतलब 50% ही लिख सकते हैं, वो तो केवल बीजेपी ने ही खर्च करा है। जो टोटल एक्सपेंस खर्च हुआ है सारी पार्टियों का मिला के उसका 50% तो केवल बीजेपी ने करा है। तो बताइए आप लिख सकते हैं क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स में ये, ये जो मैंने आपको अभी इन्फॉर्मेशन दी है ये किसकी इन्फॉर्मेशन है? ADR, ADR association of democratic reforms, इसने ये रिपोर्ट सबमिट करी है। रिपोर्ट इसने दी है कि जितना पैसा खर्च कर रहा है, आप बताइए कितना पैसा स्पोर्ट हो गया, 763 crore spend by the BJP for the Lok Sabha in election in UP. बताइए इतना पैसा तो केवल इन्होंने <laughs> पब्लिसिटी में खर्च कर दिया, क्या बोलेंगे। <laughs> पॉलिटिकली हमें नहीं जाना है एज ए स्टूडेंट, हमें बस अपनी इन्फॉर्मेशन निकालनी है। तो मैंने आपको बता दिया कम से कम 50% ऑफ द टोटल पार्टीज जो फंड है वो अकेला ए वन सिंगल पार्टी ने खर्च करा। आप ये नाम मत लिखिएगा कभी भी एग्जाम में, हमें किसी पार्टी का नाम नहीं लिखना होता है। तो पॉलिटिकली मोटिवेटेड लगता है कि हम एक पार्टी की बढ़ाई कर रहे हैं, तो हमें कैसे लिखना पड़ेगा कि टोटल 50% जो का जो टोटल एक्सपेंस है सब पार्टी को मिला के उसका 50% तो केवल सिंगल पार्टी यूज कर गई है, ऐसे लिखिएगा, one single party uses according to the report of ADR, association of democratic reform, ऐसे करके लिखिएगा तो आपको नंबर अच्छे फैच होंगे। ये आप इंट्रोडक्शन में लिख सकते हैं या बॉडी में भी कहीं भी आपको जहाँ अच्छा लगे वहाँ इसको लिखिएगा। ये मैं इसलिए बताता हूँ ताकि आपको एसए के लिए भी एक दो पॉइंट मिलते रहे। So the next news is, हाँ, भोपाल गैस लेक वीड, एक मिनट पीछे छूट गई है ना, हाँ ठीक है। भोपाल लीक्स विडो अवेट्स पेंशन। अब ये भोपाल गैस के जो पेन, आदमी मर गए थे तो उनकी विधवाएँ जो थी वो पेंशन मांग रही थी, बहुत लोगों को मिली, बहुत लोगों को नहीं मिली। फिर पॉलिटिकल मोटिवेटेड, हमें बस ये जानना है भोपाल गैस में कौन सी लीक हुई थी, तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ मिथाइल आइसोसाइनाइड। जितनी बार आएगा मैं बताऊंगा क्योंकि बहुत ईजी क्वेश्चन है और सब बच्चे गलती कर देते हैं, अप्रॉक्स 50% बच्चे इसमें गलती कर देते हैं। मिथाइल आइसोसाइनाइड ये किससे छूटी थी? यूनियन कार्बाइड फैक्ट्री थी भोपाल में, वहां से छूटी थी, तो इससे बहुत लोग मर गए थे। यूनियन कार्बाइड फैक्ट्री है, कौन सी गैस है? मिथाइल आइसोसाइनाइड। इस साल एलजी की फैक्ट्री में आग लग गई थी, एलजी की पॉलीमर फैक्ट्री में तिरुवनंतपुरम में, तो उसमें कौन सी गैस रिलीज हुई थी? तो स्टायरीन गैस। मैं डेली बताऊंगा, डेली न्यूज आएगी, आपको याद यही हो जाएगा। स्टायरीन गैस ये एक मोनोमर गैस है, तो बस इसमें दो गैस का नाम याद रखना है और कुछ नहीं। तो नेक्स्ट न्यूज इज, हाँ, Gandhi King initiative passes US house committee. तो एक डेवलपमेंट फाउंडेशन फाउंड हो रही है किस किस के बीच में, किस किस के लिए? गांधी जी, जो हमारे गांधी जी थे, और किंग किस को लिखा है? मार्टिन लूथर किंग जूनियर, ये जो यूएस में थे, मार्टिन लूथर किंग जो यूएस में थे, इनके बीच में US India Gandhi King development foundation setup करा जाएगा। किस, कौन सेटअप कर रहा है? यूएसएआईडी। आपको एक तो बस ये ऑर्गेनाइजेशन का नाम याद रखना है, USAID plus government of India, ये दोनों मिलकर कर रहे हैं ताकि इन दोनों के ऊपर रिसर्च किया जा सके। जो इंडिया के लोग हैं वो मार्टिन लूथर किंग पर रिसर्च करेंगे, जो अमेरिका के लोग हैं वो गांधी जी पर रिसर्च करेंगे, कोई भी अच्छा होगा। तो ये अभी बिल लाया गया, अभी ये सेनेट में पास नहीं हुआ है। जो यूएस की असेंबली है उसको हम सेनेट बोलते हैं, तो अभी उससे पास नहीं हुआ है, अभी केवल कैबिनेट में आया गया है।
तो बस आपको याद रखना है यूएस इंडिया के बीच में जो गवर्नमेंटल डेवलपमेंट फाउंडेशन है वो कौन कौन सेटअप कर रहा है, तो यूएसएआईडी, इसे, अ, यूएसएआईडी इसको बोलते हैं US agency for international development, US agency for international development और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बीच में। बस नाम याद रखिएगा, किसने बनाया ये याद रखिएगा, दो चीज बस और कुछ नहीं। So the next news is 54 nation not doing enough to fight slavery. तो स्लेवरी आपको पता है क्या होता है, मेरे को बताने की जरूरत नहीं है, ये पहले से चली आ रही है प्रथा। इंडिया में तो बहुत बुरी प्रथा भी थी, इसे खत्म किया गया है, तो वेरी गुड। तो अभी भी 54 नेशन, अभी 54 नेशन पर्टिकुलर क्यों बोला गया, तो 54 नेशंस वो हैं जो कॉमनवेल्थ में आते हैं, इनको हम बोलते हैं कॉमनवेल्थ के जो नेशंस है, कॉमनवेल्थ नेशंस। कॉमनवेल्थ में कितने नेशंस हैं तो कोई पूछे तो 54 ही नेशंस है, मैं आपको बता दूँगा। तो कॉमनवेल्थ कंट्रीज वो हैं, मोस्टली वो कंट्री हैं, ओनली नहीं मैं बोल रहा हूँ, देखिए मोस्टली पे ज़्यादा ध्यान रखिएगा, जो कभी जिन्हें अपना ब्रिटिश ने अपनी टेरिटरी बनाया था, ब्रिटिश के, ब्रिटिश ने अपनी टेरिटरी बनाया, तो मोस्टली वही कंट्रीज हैं कॉमनवेल्थ में, मोस्टली, ओनली नहीं, क्योंकि दो कंट्रीज ऐसी हैं जिनका ब्रिटिश ने जिन्हें स्लेव नहीं बनाया था और वो भी इसके अंदर है, जैसे एक है रवांडा, रवांडा और एक है मोजाम्बिक। तो ये वो दो कंट्री हैं जो ब्रिटिश की कभी टेरिटरी नहीं रही हैं, लेकिन वो कॉमनवेल्थ का पार्ट है। तो ऐसा नहीं है कि ओनली जो ब्रिटिश की टेरिटरी रही है वो कॉमनवेल्थ का पार्ट होंगी, नहीं, मोस्टली वो कंट्री हैं जो ब्रिटिश की टेरिटरी नहीं है और वो कॉमनवेल्थ का पार्ट है। टोटल 54 नेशंस हैं। तो इसमें लिखा गया 40% पीपल जो है आज भी मॉडर्न स्लेवरी का शिकार हैं इन 54 नेशंस में, 40%। तो आप ये यूज कर सकते हैं अपने ऐसे में। किसने रिपोर्ट दी है, तो Commonwealth human rights initiative, C H R I, Commonwealth human rights initiative की ये रिपोर्ट है कि 40% आज भी मॉडर्न स्लेवरी चल रही है इन कॉमनवेल्थ नेशंस। और स-, क्योंकि इंडिया में क्यों है, क्योंकि इंडिया में कोई कोऑर्डिनेटिंग बॉडी नहीं है, कोई नेशनल एक्शन प्लान ही नहीं है। आपने कभी सुना national action plan on slavery? ऐसा है ही नहीं कोई प्लान इंडिया में। तो इंडिया में तो ये प्रॉब्लम है। और हमारे जो इरेडिकेट करनी है स्लेवरी, तो वो 2030 तक हमें इरेडिकेट करनी है। इरेडिकेट का मतलब होता है बिल्कुल जड़ से खत्म करनी है स्लेवरी। कब तक? 2030 तक। अब देखिए कैसे होता है, तो आपको एक तो 2030 याद रखना है कब तक खत्म करनी है। 40% स्लेवरी आज भी है अ, 54 नेशंस में या कॉमनवेल्थ नेशंस में। रिपोर्ट किसकी है? सी एच आर ई की। सी एच आर ई का क्या है? Commonwealth human rights initiative. Commonwealth nations के बारे में मैंने आपको बता दिया, 54 नेशन है, मोस्टली ब्रिटिश टेरिटरी है, ओनली ब्रिटिश टेरिटरी नहीं है। इसमें दो ये याद रखिएगा, ये एक्सेप्शन है, रवांडा, मोजाम्बिक जो ब्रिटिश की टेरिटरी नहीं थी लेकिन कॉमनवेल्थ नेशंस का पार्ट है। So the next news is, हाँ अब ये कल मैंने आपको न्यूज़ बताई थी, बहुत बच्चे मेरे को कमेंट बोले सर दोबारा बताइए दोबारा बताइए, तो मैं दोबारा बता देता हूँ, कोई बात नहीं। ये इकोनॉमी के दो टर्म है, डायरेक्ट एग्जाम में एज अ डेफिनेशन भी पूछे जाते हैं। तो मैं आपको बताता हूँ रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट क्या होता है, बहुत ईजी लैंग्वेज। आज फिर समझ में नहीं आएगा, मैं फिर कल का आपको बता दूँगा, आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा, फिर समझाते हैं।
पहले जानते हैं रेपो रेट क्या है। जैसे यहाँ लिख रहा है increase the market liquidity, market में पैसा ज़्यादा भेजना है हमें। जैसे मान लीजिए कि महँगाई हमें थोड़ी मार्केट में बढ़ानी है, महँगाई महँगाई क्या होता है, इन्फ्लेशन। अगर हमें मार्केट में महँगाई थोड़ी सी बढ़ानी है, महँगाई करनी है, तो महँगाई कब होगी, जब मार्केट में ज़्यादा पैसा जाएगा तभी महँगाई होगी। ये तो आपको पता है, अगर सब लोगों के पास ज़्यादा पैसा होगा, सब सामान खरीदेंगे तो सामान महँगा हो जाएगा, ये तो सिंपल लॉजिक है। तो कैसे होता है, देखिए हमारी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, तो ये क्या करेगी, कॉमर्शियल बैंक। कॉमर्शियल बैंक कौन सी होती है, जितनी ये हमारी स्टेट बैंक है, पंजाब बैंक है, जितनी भी ये स्मॉल बैंक है, इनको बोलते हैं हम कमर्शियल बैंक। तो अगर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया पैसा देती है कमर्शियल बैंक को, पैसा देगी कमर्शियल बैंक को, तो जिस रेट पे वो पैसा देगी, मान के चलिए तीन परसेंट पे दे रही है, चार परसेंट पे दे रही है, तो जिस रेट पे वो पैसा देती है उसको बोलते हैं हम रेपो रेट। कम आरबीआई जिस रेट पे कमर्शियल बैंक को पैसा देती है उसको बोलते हैं उस रेट को हम रेपो रेट। पहली चीज तो याद रखिएगा। और इसका उल्टा क्या होता है, अगर कमर्शियल बैंक आरबीआई को पैसा देती है, ये मैं आपको ऊपर बता दूँगा, कोई बात नहीं, चलिए। और फिर क्या होता है, अगर फिर ये हम बहुत बार पढ़ते हैं कि आरबीआई ने अपनी रेपो रेट कम कर दी। अब मान के चलिए रिजर्व बैंक की पहले जिस ब्याज दर पे पैसा देता था वो चार की ब्याज पर दर पे देता था, लेकिन फिर उसने रेट डिक्रीज करके थ्री परसेंट कर दिया, तो कॉमर्शियल बैंक को एक परसेंट कम ब्याज दर पे पैसा मिल गया। तो कॉमर्शियल बैंक क्या करेगी, कॉमर्शियल बैंक भी आगे लोन्स देती है बोरोवर्स को, तो वो अगर मान के चलिए पहले नौ परसेंट पे अगर लोन देती थी, तो अगर उसको रेपो रेट एक परसेंट कम मिल रही है तो वो भी अपनी लोन की ब्याज दर घटा देगी लोगों के लिए, तो इससे लोगों का फायदा हो जाएगा। तो लोग ज़्यादा लोन लेंगे, ज़्यादा लोन लेंगे तो ज़्यादा पैसा जाएगा मार्केट में, ज़्यादा पैसा जाएगा तो इन्फ्लेशन आ जाएगी मार्केट में। तो ये सिंपल सा लॉजिक ये है कि आरबीआई पैसे के रेपो रेट को कम कर देगा तो कॉमर्शियल बैंक भी अपने लोन के रेट को कम कर देंगे, जिससे सीधा फायदा जो होगा बोरोवर्स को होगा जिन्होंने लोन लिया है। लोन लिया है तो ज़्यादा लोग लोन लेने के इच्छुक होंगे, मार्केट में ज़्यादा पैसा आएगा, मार्केट में इन्फ्लेशन मतलब महंगाई आ जाएगी। तो ये सिंपल होता है रेपो रेट। इसका एकदम अपोजिट होता है उल्टा रिवर्स रेपो रेट। जैसे हमें मार्केट से लिक्विडिटी खत्म करनी है, मतलब महँगाई इतनी ज्यादा हो गई है, महँगाई को कम करना है। महँगाई कैसे कम होगी कि लोगों के पास से पैसा सारा छीन लो या नया पैसा मार्केट में डालो ही नहीं। अब नया मार्केट में पैसा कैसे नहीं डलेगा, अगर लोन जो है वो बहुत महँगा हो जाए, लोन की ब्याज दर चौदह परसेंट हो गई, अब चौदह परसेंट ब्याज के लिए कोई लोन उठाने के लिए तैयार ही नहीं है बैंक से, मान के चलिए, तो मार्केट में पैसा जा नहीं रहा, तो इन्फ्लेशन मतलब महँगाई कम हो जाएगी। तो यही उल्टा है। अब क्या करेगी, कमर्शियल बैंक डिपॉजिट कर देगी सारा पैसा आरबीआई में। रिवर्स रेपो रेट में मतलब ऑब्लिगेशन भी होता है कभी-कभी। आरबीआई कहती है कि मार्केट में बहुत सारा इन्फ्लेशन हो गया, अब पैसा खींचो, तो आरबीआई कहेगी कॉमर्शियल बैंक से कि हमें अपना हमारा पैसा वापस दो, है ना, रिवर्स रेपो रेट। तो रिवर्स रेपो रेट में पैसा वापस ले लेगी और बोरोवर्स फिर ज़्यादा लोन लेंगे नहीं, लोन लेंगे नहीं तो कॉमर्शियल बैंक अपने आप आरबीआई को पैसा वापस दे देगी। कॉमर्शियल बैंक करेगी क्या इतना पैसा होल्ड करके, तो पैसा वो आरबीआई को वापस दे देगी। तो जिस रेट पे वो आरबीआई को पैसा वापस देगी उसे हम रिवर्स रेपो रेट बोलते हैं। बस आपको ये याद रखना है। रे-, रेपो रेट में क्या होता है, रेपो रेट या शॉर्ट फॉर्म आरबीआई से पैसा जाता है कमर्शियल बैंक, आप अगर एग्जाम में आएगा बस इतना याद रखिए, ये होती है repo rate. Reverse repo rate क्या होती है, कमर्शियल बैंक से पैसा जाएगा आरबीआई में। बस ये आप शॉर्ट में ध्यान रखिए दो चीज। ये इतना डिटेल तो मैंने आपको समझा दिया, लेकिन एग्जाम में इतना नहीं आएगा, एग्जाम में बस ये दो चीज आएगी। अच्छा, अब ये, अ, जो पैसा जो रेपो रेट होती है इसे हम बोलते हैं मॉनिटरी ईजिंग पॉलिसी। जो कल का टर्म था मॉनिटरी ईजिंग, ईज मतलब आसानी से पैसा मिल रहा है लोगों को, क्योंकि ईजिंग हो गई, रेपो रेट कम हुआ, कॉमर्शियल बैंक ने अपनी लोन की ब्याज दर कम करी, लोगों को आसानी से पैसा मिल रहा है, तो ईजी से, ईजी मॉनिटरी मतलब होता है पैसा, ईजिंग मतलब आसानी से, तो मॉनिटरी ईजिंग पॉलिसी होती है आरबीआई की। और मॉनिटरी होती है tightening policy, monetary tightening policy. Tight है जैसे आपको समझ में ही आ रहा है, टाइट कर दिया, एकदम टाइट शेड्यूल है, तो बिल्कुल पैसा खींच लेते हैं, टाइटनिंग शेड्यूल। तो ये उल्टा होता है, रिवर्स रेपो रेट चल रही होगी तो मॉनिटरी टाइटनिंग पॉलिसी होती है, रेपो रेट चल रही होगी तो मॉनिटरी ईजिंग पॉलिसी होती है। तो ये मैंने आपको आज बता दिया, फिर भी समझ में ना आए कमेंट सेक्शन लिखिएगा, मैं फिर कल दूसरे तरीके से समझाने की कोशिश करूंगा, आपको टेंशन नहीं कुछ लेने का, यहाँ मैं बैठा हूँ। So the next news is, एक न्यूज़ आपको बतानी रह गई शायद, आई थिंक, हाँ इसमें एक न्यूज़ आपको, अच्छा मैंने पूछा था तो बहुत बार लोगों ने क्वेश्चन गलत दिया था, तो मेरे को ध्यान आ गई, वो आप, आपको इस न्यूज़ में नहीं बताया मैंने कि टोटल जो नेशनल पार्टीज हैं वो एट हैं। आप, मैंने एक बार क्वेश्चन पूछा, बहुत लोगों ने गलत आंसर दिया था। टोटल नेशनल पार्टीज जो हैं वो एट, एट हैं। आईएनसी जो कांग्रेस है हमारी, बीजेपी, फिर हमारी BSP, Bahujan Samajwadi party, CPI, communist party, CPI M, communist party Marxist, फिर एक हमारी एनसीपी, एनसीपी ये कांग्रेस की पार्टी है, और फिर एक है हमारी एनपीपी, नेशनल पीपल्स पार्टी, ये अभी लेटेस्ट ऐड हुई थी इन 2013 में, ये अभी ऐड हुई थी। लोग बोल रहे थे सेवन है, तो सेवन नहीं है, एट है। और जो एक है वो है AITC, AITC all India Trinamool, Trinamool Congress. तो ये आठ पार्टी हैं जो नेशनल पार्टी हैं, आप ध्यान रखिएगा, डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन हो जाता है how many national parties in India, तो एट हैं। ये सारे मैंने नाम भी बता दिए। जो लेटेस्ट ऐड हुई है वो एनपीपी है, नेशनल पीपल्स पार्टी 2013 में, और एआईटीसी तो ये आपको मैंने बता ही दिया। ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस जो सबसे पुरानी है वो हमारी पता ही है जैसे आप सबको, बीजेपी। तो इसमें बस यही जानना था, और तो शायद मैंने सारी न्यूज़ आज कवर करी थी। हाँ यस, और सारी न्यूज़ मैंने कवर कर दी। तो आज आपका क्वेश्चन, क्वेश्चन मैं यहाँ लिख देता हूँ, question, what is the difference between GDP and एक होता है क्या होता है जीवीए, ये आज का क्वेश्चन है आपका, difference between GDP and GVA. GDP क्या होता है ये तो आपको पता है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। जीवीए क्या होता है, ग्रॉस वैल्यू एडेड। तो इन दोनों में डिफरेंस या इन दोनों की डेफिनेशन बता दीजिए, डिफरेंस रहने दीजिए, आप इन दोनों की डेफिनेशन मेरे को बताइएगा, जीडीपी क्या होता है और जीवीए क्या होता है। तो आज की डेफिनेशन इतनी। तो please like share and subscribe, thank you all. अगर कोई भी दिक्कत हो use comment section, please like share and subscribe. आप एक लाइक एक शेयर करेंगे मजा आ जाएगा। कोई भी लगता है आज ढीला था लेक्चर या कुछ मैंने गड़बड़ पाया है तो आप कमेंट सेक्शन का भरपूर यूज़ करिए। Thank you all, bye bye guys.